Hello students, पॉलिटेक्निक लिब्रे लर्निंग में आप सभी का स्वागत है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करने जा रहे हैं repair and maintenance part two. ये जो सब्जेक्ट है bteup mechanical engineering का जो स्पेशलाइजेशन सब्जेक्ट है repair and maintenance का, उसके सिक्स सेमेस्टर में है। तो सिलेबस की अगर हम बात करें तो इसके पहले मैं एक वीडियो बना करके आपको इसका परिचय करा चुका हूँ। तो टोटल आठ चैप्टर्स हैं। सिलेबस देखने में बड़ा लगता है, लेकिन ज़्यादातर जो चीज़ें हैं इसके पहले भी आप पढ़ चुके हैं पार्ट वन में, तो ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम की बात नहीं है, लेकिन वो चीज़ों को रिवाइज़ करना है अच्छे से और नई चीज़ें जो इसमें आई हैं उनको आपको अच्छे से सीखना है। तो ये आठों चैप्टर्स में हम बात करने जा रहे हैं Question Bank जो कि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर्स थे उन पर आधारित है। आपको सिलेबस देखना है आठों चैप्टर का और ये आठ चैप्टर के हिसाब से ही आपको स्ट्रिक्टली अपनी पढ़ाई रखनी है। बुक आप जिससे जिस जो बुक आप पढ़ने के लिए रेफर कर रहे होंगे, हो सकता है उनमें नौ दस चैप नौ या दस चैप्टर दिए हों, तो उससे आपको नहीं देखना है। कंटेंट आपको देखना है, लेकिन चैप्टर आठ ही रहेंगे क्योंकि प्रश्न पत्र में प्रश्न ये आठ चैप्टर के अनुसार ही पूछे जाएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं हम। ये तीन सालों के पेपर का यानी तीन बार के पेपर्स का ये कलेक्शन है। हम देख लेते हैं कि सिलेबस में से किस तरीके से प्रश्न बन सकते हैं या पूछे जा सकते हैं या पूछे गए थे। तो आप देखिए, पहला प्रश्न है explain significance of BT curve in life span of machine tool, यानी मशीन टूल के जीवन काल में बीटी कर्व का महत्व समझाइए। दूसरा है explain types of plant layout and positioning of machines, संयंत्र लेआउट और मशीन की पोजीशनिंग के प्रकार की व्याख्या कीजिए। तीसरा है आपका describe various consideration for machine foundations plan, machine foundation plan में विभिन्न मानकों का वर्णन कीजिए। चौथा है आपका explain the working principle and construction of auto collimator, auto collimator का कार्य सिद्धांत और निर्माण की व्याख्या कीजिए। उसके बाद है आपका पांचवा explain the construction and working of mandrel and spirit level, mandrel और स्पिरिट लेवल के कार्य व संरचना का वर्णन कीजिए। अगला है आपका छठवां है describe the predictive maintenance and its advantages, predictive maintenance और इसके लाभों का वर्णन कीजिए। अब देखिए, प्रेडिक्टिव maintenance जैसा अंग्रेजी में लिखा हुआ है, हिंदी में भी प्रेडिक्टिव maintenance ही लिख दिया है, जबकि हिंदी में जो बच्चे पढ़ते हैं वो दूसरा पढ़ते हैं। तो शब्दों पर विशेष ध्यान देना है, अंग्रेजी के शब्दों को जो मेन वर्ड्स हैं उनको ज़रूर उसी रूप में पढ़ना है, उसमें कोई भी गलती आपको नहीं करनी है। सातवां है what is machine history card, what is its purpose and advantages, machine history card क्या है, इसके उद्देश्य व लाभ क्या हैं। आठवां है what is mean time between failures, M T B F जिसको शॉर्ट में कहते हैं। तो कई बार संक्षेप में टिप्पणी लिखी है, ऐसे करके सीधे एम टी बी एफ भी लिख कर दे सकता है, तो इसका फुल फॉर्म आपको मालूम होना चाहिए कि mean time between failures M T B F कहते हैं। और एक्सप्लेन इन ब्रीफ, तो एम टी बी एफ क्या है विस्तार पूर्वक इसको आपको वर्णन करना है।
नौवा है what is the reason for failure and also explain types of failure in machine parts, यानी कि फेलियर का कारण क्या होता है। अब देखिए फेलियर मतलब हिंदी में जैसे असफलता कहते हैं तो उसको, लेकिन अंग्रेजी हिंदी में भी आप देखें तो फेलियर शब्द लिखा हुआ है, तो ये शब्द आपको जरूर ध्यान देने हैं। तो मशीन पार्ट्स में फेलियर के प्रकारों की व्याख्या कीजिए। दसवां है explain the procedure of handling and storage of lubricants, स्नेहक के हैंडलिंग और स्टोरेज की प्रक्रिया को समझाइए। इसमें देखिए हिंदी जरूर दिया है, लेकिन पूरे के पूरे जो शब्द हैं देखिए हैंडलिंग और स्टोरेज जो है ये वो ऐसी अंग्रेजी का ही सीधे हिंदी में लिख दिया है, ये आप देखिए। तो ये जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं इन शब्दों पर जरूर ध्यान देंगे। ग्यारहवां है describe the purpose and procedure of changing oil periodically in gear box. Gear box में समय समय पर ऑयल बदलने का उद्देश्य व प्रक्रिया का वर्णन कीजिए, यानी गियर बॉक्स में जो समय समय पर ऑयल बदला जाता है उसका उद्देश्य पर्पस क्या है और उसकी प्रक्रिया यानी प्रोसेस क्या है, ये आपको पूरा समझाना है। बारहवां है आपका explain material handling system and its characteristics, सामग्री हैंडलिंग प्रणाली और इसके गुणधर्मों की व्याख्या कीजिए। तेरहवां है आपका explain A G V, A G V जिसका फुल फॉर्म है ऑटोमेटिक गाइडेड व्हीकल। तो ए जी वी यानी ऑटोमेटिक गाइडेड व्हीकल प्रणाली का वर्णन कीजिए, ये क्या होता है, चित्र सहित आप इसको समझाएंगे तो बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। चौदहवां है आपका describe selection of material handling equipment, सामग्री हैंडलिंग उपकरणों के चयन का वर्णन आपको करना है। पंद्रहवां है आपका explain different types of fitter tools with suitable example, जो विभिन्न प्रकार के फिटर टूल्स होते हैं उनको उपयुक्त उदाहरण दे करके आपको एक्सप्लेन करना है या समझाना है। सोलहवां है आपका define material management in detail, सामग्री प्रबंधन से आप क्या समझते हैं यानी मटेरियल मैनेजमेंट से आप क्या समझते हैं, विस्तार से बताएं। सत्रहवां है आपका what is what are the necessity and advantages of repairing and maintenance, यानी मरम्मत एवं रख रखाव की क्या आवश्यकता है, इसके लाभ भी बताएं। नेसेसिटी यानी आवश्यकता क्या है और लाभ क्या है किसके, रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस के यानी मरम्मत एवं रख रखाव के। अठारहवां है आपका define layout of machine in a plant layout with the support of a neat sketch, यानी कि हिंदी में देखें तो कारखाना लेआउट का, कारखाना लेआउट में मशीन लेआउट की एक स्वच्छ चित्र की सहायता से आपको समझाना है। हमेशा कई बार जो हिंदी और इंग्लिश का ये जो ट्रांसलेशन होता है इसमें दिक्कत होती है, तो हमेशा आपको इंग्लिश वाले वर्जन में जाना चाहिए और उसको पढ़ करके समझना चाहिए कि वो क्या पूछना चाह रहा है और उसी के अनुरूप आपको उत्तर देना चाहिए। उन्नीसवां है आपका explain the working principle of dial gauge with the support of a neat sketch, यानी डायल गेज का सिद्धांत एवं स्वच्छ चित्र से आरेख करें, यानी स्वच्छ चित्र बना करके आपको किसको समझाना है, डायल गेज को।
बीसवां है आपका define recalibration of a measuring instrument with the support of an example. मापन यंत्र के रिकैलिब्रेशन के एक उदाहरण उदाहरण की सहायता से समझाएँ। यानी रिकैलिब्रेशन क्या होता है मापन उपकरणों की, उसको आपको उदाहरण दे करके समझाना है रिकैलिब्रेशन को। अब रिकैलिब्रेशन को हिंदी वाले स्टूडेंट्स तो पक्का कुछ दूसरा ही याद किए होंगे, लेकिन इसमें देखिए अंग्रेजी शब्द को ही हिंदी में भी वैसे का वैसे ही लिख दिया है, तो आप प्लीज़ इस बात पर जरूर ध्यान दीजिए। इक्कीसवां है discuss the advantages and limitations of breakdown maintenance. Breakdown रख रखाव के लाभ तथा हानि का वर्णन कीजिए। maintenance क्या होता है, maintenance कितने प्रकार का होता है, अभी ऊपर भी आपने एक टाइप देखा था, फिर ये breakdown maintenance, predictive maintenance, preventive maintenance, ये सभी प्रकार के maintenance टाइप्स भी पूछे जा सकते हैं। maintenance क्या होता है ये पूछा जा सकता है, ये या अलग-अलग पूछे जा सकते हैं, तो ये जरूर पूछे जाते हैं। तो इसमें ब्रेकडाउन maintenance रख रखाव जो होता है उसके लाभ या हानि का वर्णन करना है। अगला है आपका define M T R and M T B F in detail. M T B F ऊपर आपने देखा था अभी, अब देखिए इसमें फुल फॉर्म नहीं लिखा है, एम टी टी आर का भी फुल फॉर्म नहीं लिखा है, तो आपको दोनों का फुल फॉर्म मालूम होना चाहिए क्योंकि दोनों अलग-अलग भी पूछे जा सकते हैं। और देखिए इसमें भी पूछ लिया लेकिन फुल फॉर्म नहीं लिखा, तो आपको यदि फुल फॉर्म नहीं पता होगा तो आप ना तो फुल फॉर्म लिख पाएंगे ना आगे उसको एक्सप्लेन कर पाएंगे। हिंदी में भी देखिए एम टी टी आर को एम टी टी आर लिख दिया, इसको एम टी बी एफ का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए, इस तरीके से लिख दिया है। अगला है तेईसवां, write the causes of failure of belt drive. जो बेल्ट ड्राइव के फेल या असफल होने के कारकों का वर्णन कीजिए, यानी बेल्ट ड्राइव क्यों फेल हो जाती है उसके कॉजेज यानी कि कारक या कारण आपको लिखने हैं। What are the functions of lubrication, स्नेहक के क्या क्या कार्य होते हैं या लुब्रिकेंट के क्या, या लुब्रिकेशन के क्या कार्य होते हैं, वर्णन कीजिए, ये आपको बताना है, बहुत सिंपल सा प्रश्न है। पच्चीसवां है आपका write the characteristics of material handling equipment, ये दोबारा रिपीट हो रहा है, ऊपर भी पूछा था फिर पूछ रहा है। सामग्री हैंडलिंग उपकरणों के क्या क्या लक्षण हैं, विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। छब्बीसवां है आपका explain various testing methods for the acceptance of machine tool. किसी मशीन टूल को स्वीकार करने के लिए कौन-कौन से परीक्षण के तरीके हैं, वर्णन कीजिए। सत्ताईसवां है आपका write disposal of lubricants used in a machine tool. एक मशीन उपकरण में प्रयुक्त स्नेहन का निपटारन चर्चा कीजिए, यानी उसका जो डिस्पोजल है या निपटारा है वो किस तरीके से किया जाता है, जो यूज्ड लुब्रिकेंट जो मशीन में निकलता है यूज होने के बाद, उसके बारे में आपको पूरा समझाना है, बताना है। अट्ठाईसवां है आपका what factors affecting the selection of material handling equipments. सामग्री उपकरण हैंडलिंग को कौन-कौन से घटक प्रभावित करते हैं, वर्णन कीजिए। फिर से ये देखिए प्रश्न रिपीट हो रहा है।
उनतीसवां है write the short notes on automated storage and retrieval system, short में इसको कहते हैं ए एस आर एस। इस तरीके के जो शॉर्ट फॉर्म होते हैं या जो सिलेबस में दिए हुए हैं वो ज़रूर किसी न किसी रूप में पूछे जाते हैं, चाहे शॉर्ट में लिख दें या शॉर्ट के साथ फुल फॉर्म लिख करके पूछ लिया, तो ये आपको ज़रूर अच्छे से पता होना चाहिए, इसकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लीजिएगा। तो स्वचालित भंडारण तथा पुनर्प्राप्ति प्रणाली A R A S R S पर चर्चा कीजिए। तो ए एस आर एस का फुल फॉर्म आपने देखा, automated storage and retrieval system होता है, लेकिन ये हो सकता था कि वो सीधे ए एस आर एस पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, इस तरीके से भी आपको दे सकता था। तीसवा है आपका what is the action taken report A T R in maintenance, explain the same in detail, यानी की गई कार्रवाई रिपोर्ट जिसको कहते हैं action taken report, A T R short में बोलते हैं, का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए रख रखाव के दौरान। इकतीसवां आपका प्रश्न है what are lubricating devices, explain in brief, स्नेहक उपकरण क्या है, संक्षेप में समझाइए। बत्तीसवां है mention the various performance test of a lathe machine, खराद मशीन के विभिन्न निष्पादन परीक्षणों का उल्लेख कीजिए। तैंतीसवां है आपका briefly explain the various types of vibrations, विभिन्न प्रकार के स्पंदनों या वाइब्रेशंस को आपको समझाना है। चौंतीसवां है आपका discuss the various lubrication methods, स्नेहन की विभिन्न विधियों का आप चर्चा कीजिए। What is the role of tools while erection of machines, machine को खड़ा करते समय या बनाते समय औजारों की क्या भूमिका होती है, इसको आपको समझाना है। छत्तीसवां है आपका explain the importance of location in erection of machines, मशीनों के निर्माण में स्थान के महत्व की व्याख्या करें। सैंतीसवां है name three factors affecting the type and size of foundation, affecting इसमें हो सकता है हो गलती से इफेक्टिंग लिख दिया हो, तो name three factors affecting the type and size of foundation. Write the occasions when the when the purchaser himself has to decide the depth of foundation. Hindi में पढ़ें तो नींव के प्रकार और आकार को प्रभावित करने वाले तीन कारकों के नाम लिखिए, उन अवसरों को लिखिए जब नींव की गहराई क्रेता को स्वयं तय करनी हो। ये प्रश्न देखिए बढ़िया तरीके से बना करके दिया है, तो ये जब आपको अच्छे से समझ होगी तभी आप जो हो तो ये तो पहला तो पार्ट तो लिख लेंगे कि फाउंडेशन का जो टाइप और साइज है उसको प्रभावित करने वाले कारक, और ये देखिए है इन अवसरों को आपको लिखना है जब नींव की गहराई क्रेता को स्वयं तय करनी होती है। अड़तीसवां है what do you mean by the term cutting fluid, name any four lubricants. ये सिंपल है, सब आपका पढ़ा हुआ है। कटिंग फ्लूइड यानी हिंदी में कर्तन तरल कहते हैं, लेकिन देखिए कटिंग फ्लूइड को भी इन्होंने कटिंग फ्लूइड ही लिख दिया है। तो प्लीज़ मैं जो बार बार बात कह रहा हूँ हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट से कि अंग्रेजी को ज़रूर शब्दों को पकड़ करके चलिए, उनको अवॉइड नहीं करिए। सब हिंदी वाले शब्दों पर ही प्योर फोकस मत रखिए, अंग्रेजी के शब्दों को पढ़ करके जाइए तो कटिंग फ्लूइड शब्द से आप क्या समझते हैं तभी आप अच्छे से पेपर सॉल्व कर पाएंगे। किन्हीं चार स्नेहकों के नाम लिखिए।
उनताल उनतालीसवां है आपका, what do you mean by degree of accuracy, name any two measuring equipment used in machine tool testing. सटीकता की डिग्री से आपका क्या मतलब है, मशीन टूल टेस्टिंग में इस्तेमाल होने वाले किन्हीं दो मापने वाले उपकरणों के नाम लिखिए। अगला है आपका चालीसवां, define AGV system in detail. AGV प्रणाली का संपूर्ण विवरण या वर्णन कीजिए। तो इसमें वर्णन करना है तो एजीवी का सबसे पहले फुल फॉर्म मालूम होना चाहिए, फिर उसके बारे में पता होना चाहिए। तो ये तभी आप कर पाएंगे जब आपने अच्छे से पढ़ाई की होगी। इकतालीसवां है, what are the methods used for alignment testing of shapers, explain. Shapers के अलाइनमेंट परीक्षण के लिए उपयोग की जाने वाली विधियाँ क्या हैं, व्याख्या करिए। इसमें व्याख्या करना लिख दिया है तो इसमें व्याख्या करिए। हिंदी में जनरली क्या है, थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं इस, इस तरीके की प्रॉब्लम्स आती है लैंग्वेज में, तो उसको आपको ध्यान देना है और इंग्लिश वाले वर्जन की तरफ जाना है। How the man power planning for maintenance is made, explain. यानी रख रखाव के लिए मानव शक्ति योजना कैसे बनाई जाती है, इसकी व्याख्या कीजिए। इसमें सीधे व्याख्या करना बस लिख दिया है, एक्सप्लेन मतलब इसकी व्याख्या कीजिए। तैंतालीसवां है आपका, what are the purposes of performing the common geometrical test, यानी सामान्य ज्यामितीय परीक्षण करने के क्या उद्देश्य हैं। चवालीसवां है, what is an erection drawing, briefly explain. ये एक इरेक्शन ड्राइंग क्या है संक्षेप में बताते हैं, लिखा है लेकिन संक्षेप में बताइए यहाँ पर होगा। ये हिंदी में इस तरीके की प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। इरेक्शन ड्राइंग को देखिए आप लोग कुछ और पढ़े होंगे हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स, लेकिन देखिए इसमें हिंदी में इन्होंने अंग्रेजी शब्द को ही एज it is लिख दिया है, इरेक्शन ड्राइंग ही। पैंतालीसवां है, what are different types of maintenance carried out on a machine tool, explain in brief. Machine tool पर विभिन्न प्रकार के रखरखाव क्या हैं जो किए जाते हैं, संक्षेप में समझाइए। तो ये इस प्रकार से 45 प्रश्न हो गए, यानी तीन क्वेश्चन पेपर्स को हमने देखा पिछले विगत वर्षों के, और उसके आधार पर देखा कि सिलेबस के अनुसार कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आपको फिर से अपना सिलेबस देखना है और किस तरीके से इस तरीके के प्रश्न जो टॉपिक के आधार पर बन सकते हैं उनको आपको तैयार करना है। सीधे सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, कोई भी चैप्टर आपको छोड़ना नहीं है। कुछ हम टिप्स देख लेते हैं इसी के संबंध में। पहली बात तो सिलेबस के अनुसार ही पढ़ाई करना है। आठ चैप्टर हैं तो आठों चैप्टर पढ़ना है, सिलेबस के अनुरूप पढ़ना है। यानी कि बुक में दस चैप्टर हैं तो दस में से आपने उस किताब के हिसाब से आठ पढ़ लीजिए, बाकी जो मेन दो चैप्टर थे सिलेबस के अनुसार वो छोड़ दिए और आपने कहा कि हमने आठ पढ़ लिए, तो ये गलती नहीं करना है। कोई भी चैप्टर बिना पढ़े ना छोड़ें, क्योंकि सभी से प्रश्न पूछे जाते हैं, कोई ना कोई प्रश्न जरूर बनता है। अगर आप चैप्टर छोड़ के चले जाएंगे तो उसके पूरे जीरो मार्क्स हो जाएंगे, आप उसको अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे और कोई मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। कॉन्सेप्ट पर विशेष फोकस करें, शब्द के अर्थ को जरूर समझें। पढ़ते समय अभी शब्द देखिए, उसका अर्थ समझिए, उसके साथ अपना जुड़ाव कीजिए और कॉन्सेप्ट पर फोकस करिए, क्योंकि वहाँ क्या होता है, विभिन्न प्रकार के जब इतनी सारी चीज़ें आप पढ़ करके जाते हैं, जल्दीबाजी में रट करके जाते हैं, तो कन्फ्यूजन होना स्वाभाविक होता है। प्रश्न कुछ पूछता है, लिखते आप कुछ और उत्तर हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं आपको मार्क्स नहीं मिल पाते हैं। ये गलती बहुत स्टूडेंट से होती है। तो कॉन्सेप्ट पर फोकस करना, स्पेशली जो आपके फिगर हैं या कोई जो मेन कॉन्सेप्ट है उसको लेकर के चलना और फिर आगे एक्सप्लेन करना बहुत ज़रूरी रहता है। मुख्य शब्दों की अंग्रेजी ज़रूर जानें, ये हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी है। और यथासंभव वो डायग्राम और चित्र यदि नामांकित चित्र पूछ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं भी पूछ रहा है और उसमें कोई डायग्राम बन सकता है या स्वच्छ चित्र नामांकित चित्र बन सकता है तो उसको अवश्य बनाना है और उसकी आपको अभी कई बार प्रैक्टिस कर लेना है, क्योंकि अचानक से यदि आप सीख करके जाओगे देख करके बस, तो वहाँ कन्फ्यूजन क्रिएट हो पाए हो जाएगा और आप फिर उसको नहीं बना पाओगे। तो जितने भी डायग्राम या जैसे आपके नामांकित चित्र आपके सिलेबस में हैं, बुक में है, जो आपने पढ़े हैं, तो उन सबकी कई बार प्रैक्टिस बिना देखे करिए, तब परीक्षा में जाएंगे तो आपकी कलम अपने आप चलने लगेगी, आप समय से सारा का सारा जो प्रश्नों के उत्तर देने का कार्य है वो आप कर लेंगे। और स्मार्ट स्टडी करना है, ग्रुप स्टडी पर फोकस करिए। अगर कोई एक दोस्त भी आपका है तो दोनों लोग एक दूसरे को पढ़िए, समझाइए, एक दूसरे का कन्फ्यूजन दूर करिए। इससे बहुत कम समय में आपका पूरा सिलेबस कवर हो सकता है, तो ये ध्यान रखना है। हार्ड स्टडी के साथ साथ में स्मार्ट तरीका ज़रूर अपनाना है। कम शब्दों में, कम सिर्फ चित्र देख करके, नामांकित चित्र देख करके कैसे एक्सप्लेन करना है, लिखना है, ये सारी चीज़ें आपको आना चाहिए। स्मार्ट स्टडी जो है वो उसका कॉन्सेप्ट आपको अपनाना है। तो इस तरह से हमने सारी आपको प्रश्न जो सिलेबस के अनुसार आपने देखे पूरे के पूरे स्मार्ट स्टडी के जो आपके टिप्स थे स्टडी के लिए, एग्ज़ाम के लिए, वो मैंने आपको बताए। तो उम्मीद करता हूँ कि आप बहुत मेहनत से पढ़ाई करेंगे, अच्छे अंकों से पास होंगे। और मिलते हैं next time. Thank you very much. आप सभी का दिन मंगलमय हो।